हाय एवरीवन, हमारे इस चैनल the competitive पे आप सबका स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे Present Perfect Continuous TENSE के बारे में, राइट। सो अगर आप जानना चाहते हैं कि जो PRESENT TENSE के जो 3 पार्ट्स हैं, जो सिंपल, कंटिन्यूअस एंड परफेक्ट, वो आप पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज आप जो मेरी प्लेलिस्ट है उसको जरूर चेक कीजिएगा। सो देखिए, Present Perfect Continuous TENSE है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट TENSE है और इसमें हम एक बहुत ज्यादा बड़ी मिस्टेक करते हैं। अब हम क्या मिस्टेक करते हैं, हम ये हमारे आगे के वीडियो में देखेंगे। देखिए, मेरे पास एक सेंटेंस है और मुझे इसको ENGLISH में ट्रांसलेट करना है। जैसे मुझे बोलना हो कि मैं 2 घंटे से वीडियो बना रही हूँ, ठीक है। इसमें क्या आया मेरे पास, लास्ट में आया मेरे पास रहा है, रही है या फिर रही है, ठीक है। सो मैं 2 घंटे से वीडियो बना रही हूँ। अगर मैं आपको बोलती हूँ कि प्लीज आप इसको ENGLISH में ट्रांसलेट करें तो आप इसको जरूर ऐसे ही ट्रांसलेट करेंगे, I am making videos for 2 hours, right. आप ऐसे ही ट्रांसलेट करेंगे, बट ये सेंटेंस एकदम गलत है और यही मिस्टेक हम लोग करते हैं जब हम पढ़ते हैं Present Perfect Continuous TENSE. अब मैं आपको बताती हूँ कि Present Perfect Continuous TENSE हम कहाँ यूज करते हैं। देखिए, ऐसे वाक्य, ऐसा काम जो हम हमारे वर्तमान में कर रहे हैं, लगातार हम उसको कर रहे हैं, लेकिन जो हमारा काम है वो पास्ट में स्टार्ट हुआ था। जैसे मैं 2 घंटे से वीडियो बना रही हूँ तो इसमें जो मेरा काम है वो भूतकाल में स्टार्ट हुआ था 2 घंटे पहले, राइट। अब मैं जब इसको ENGLISH में बना रही हूँ तो मैं इसको ये नहीं बोल सकती कि I am making videos from 2 hours या फिर for 2 hours, ये गलत सेंटेंस हो जाएगा। तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो पूरा अलग है। इसका स्ट्रक्चर, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है, then आपको हैज बीन या have been लगाना है, राइट। हैज लगाएंगे हम हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ, जो मैंने आपको पहले भी बताया था, और हैव हम कहाँ पे लगाएंगे, प्लूरल के साथ, राइट। फिर हमें क्या यूज करना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ing, फिर हमें यूज करना है फॉर या सिंस। फॉर या सिंस के बाद में जो हमारा टाइम है कि भाई हम कितने टाइम से ये काम कर रहे हैं, प्रेजेंट में भी हम उसको कर रहे हैं, उसके बाद हम यूज करेंगे ऑब्जेक्ट। अब हम समझते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। जैसे मैंने बोला था अभी कि मैं 2 घंटे से वीडियो बना रही हूँ। अब समझ जाना आप कि ये जो सेंटेंस है ये जो कंटिन्यूअस TENSE का तो है नहीं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस TENSE का सेंटेंस तो ये है नहीं, because हमें इसमें टाइम भी दिया हुआ है। तो Present Perfect Continuous TENSE में और प्रेजेंट कंटिन्यूअस TENSE में इतना सा ही फर्क है कि भाई इस TENSE में हमें टाइम दिया हुआ रहता है, तो टाइम जब दिया हुआ रहता है, चाहे उसके पीछे रहा है क्यों ना आए, हम उसका ENGLISH में अलग ही तरह से हम उसको ENGLISH में ट्रांसलेट करेंगे। इसमें हम लोग हैज have use करते हैं, उसमें हम लोग is M R use करते हैं। जैसे मैं 2 घंटे से वीडियो बना रही हूँ, इसको मैं ENGLISH में बोलूंगी I have been making videos for 2 hours, ठीक है। अब आपको मैं बताती हूँ कि आपको सिंस और फॉर का कैसे यूज करना है। अगर मैं ऐसे बोलती हूँ कि मैं सुबह से वीडियो बना रही हूँ, तो सुबह से क्या है, एक एग्जैक्ट टाइम है, ठीक है। तो जब हमारे पास एग्जैक्ट टाइम हो या फिर हमारे पास पॉइंट ऑफ टाइम हो तो उस केस में हम क्या यूज करेंगे, सिंस, ठीक है। लेकिन फॉर हम कहाँ यूज करते हैं, जब हमारे पास जो हमारा समय है उसकी अवधि दी गई हो, मतलब पीरियड ऑफ टाइम दिया गया हो, तो उस केस में हम यूज करेंगे फॉर। अब आपको मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ। जैसे मुझे बोलना हो कि 1996 से मैं ये काम कर रही हूँ, 1996 से मैं दिल्ली में रह रही हूँ, तो इन सब सेंटेंसेस में हमें क्या पता चला कि भाई 1996 है, एक स्पेसिफिक ईयर है, ये एक स्पेसिफिक एज है, मतलब एक एक्चुअल टाइम है। जब आपके पास एग्जैक्ट टाइम हो उस केस में आप सिंस यूज करेंगे। जब आपके पास एग्जैक्ट टाइम नहीं हो, टाइम की ड्यूरेशन हो, तो उस केस में आप क्या यूज करेंगे, फॉर यूज करेंगे। जैसे I have been making videos since morning, मैं सुबह से वीडियोस बना रही हूँ। I have been making videos for 3 hours, मैं 3 घंटे से वीडियो बना रही हूँ। 3 घंटे हमें एग्जैक्ट नहीं पता है, हमें 3 घंटे का ड्यूरेशन हमें पता है, राइट। सो ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि भाई फॉर और सिंस आपको कहाँ यूज करना है। और जब आपको टाइम दिया हुआ रहे, मतलब कोई काम आपका पास्ट से स्टार्ट हो, तो उसमें आप कंटिन्यूअस TENSE नहीं यूज करेंगे। इसमें आप क्या यूज करेंगे, हैज have been use करेंगे। जैसे मुझे बोलना हो कि मैं दिल्ली में 2 साल से रह रही हूँ, इसको आप ENGLISH में कैसे ट्रांसलेट करेंगे? सबसे पहले सब्जेक्ट यूज करेंगे, then has या have use करेंगे, फिर बीन और फिर हमारा वैसा के वैसा structure. So I have been living in Delhi for 2 years, ठीक है। अगर मुझे बोलना हो कि मैं जनवरी से दिल्ली में रह रही हूँ, तो आप बोलेंगे I have been living in Delhi since January. इसी तरह से आप जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, she, he, it या फिर दे, उनके हिसाब से अपने सेंटेंसेस को बना सकते हैं। सो इसी तरह से हमने अब तक क्या पढ़ा है, पॉजिटिव सेंटेंसेस को ENGLISH में बनाना। अब आप चाहते हैं कि मैं इसको नेगेटिव में बोलूं, जैसे मैं 2 साल से दिल्ली में नहीं रह रही हूँ, तो आप इसको सिंपली बोल देंगे I have not been living in Delhi since January या फिर for 2 years, इस तरह से। मतलब आपको जो हैव है उसके बाद में सिंपली not लगा देना है। अगर मैं बोलती हूँ कि भाई इसका इंट्रोगेटिव बनाना है, तो इंट्रोगेटिव भी इसका बहुत सिंपल है। आपको क्या करना है, सबसे पहले हैव लगा देना है, then आपका सब्जेक्ट, then आपका बीन और फिर हमारा पूरा का पूरा वैसे सब्जेक्ट। जैसे मुझे बोलना हो कि क्या मैं 2 साल से दिल्ली में रह रही हूँ, have I been living in Delhi for 2 years, इस तरह से। तो काफी इजी है। अब आपको मैं यहाँ पे 5 सेंटेंसेस देती हूँ जिनको आपको क्या करना है, ENGLISH में ट्रांसलेट करना है। ENGLISH में ट्रांसलेट करने के साथ आपको उसका नेगेटिव भी बनाना है, इंट्रोगेटिव भी, आपको प्रैक्टिस भी करनी है। किसी के साथ आप ट्राई करें बोलने की, किसी छोटे बच्चे को अपने घर में पढ़ाएं, because tenses ऐसे हैं कि आप उनको बार बार में पढ़ सकते हैं, रट सकते हैं, लेकिन जब तक आप इनको प्रैक्टिकली समझेंगे नहीं, अप्लाई नहीं करेंगे, तब तक आपको ये अच्छे से माइंड में आपके नहीं जाएंगे, ठीक है। सो फर्स्ट सेंटेंस जो आपको ट्रांसलेट करना है वो ये है कि मैं 2 साल से COMPETITIVE EXAMS की तैयारी कर रही हूँ।
मैं 2 साल से COMPETITIVE EXAMS की तैयारी कर रही हूँ। मेरी मम्मी 2 घंटे से खाना बना रही है। मैं 3 दिन से बाइक चलाना सीख रही हूँ। मैं 3 घंटे से टीवी देख रही हूँ। एंड जो हमारा लास्ट सेंटेंस है जो आपको ENGLISH में ट्रांसलेट करना है वो ये है कि मैं 3 दिन से COMPETITIVE क्लासेस के वीडियोस देख रही हूँ। सो ये पांचों सेंटेंसेस आपको क्या करने हैं, ENGLISH में ट्रांसलेट करने हैं। प्लीज कमेंट सेक्शन में आप जरूर आंसर्स लिखिएगा, इससे आपकी भी प्रैक्टिस होगी एंड हमें भी मोटिवेशन मिलेगा। सो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा तो प्लीज लाइक करना ना भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you so much for watching.